आखीर कार काफी सम्मय बाद पुलीज को सफलता हाथ लगी है और लगभब 24 मोटरसाइकल सहित 11 लोग पुलीज के गिरَफ्ट में हैं वहीं दूसरी सफलता गानेनगर पुलीज को भी मिली है और गानेनगर में हुई हत्या का परदा फ आश हो गया आज पुलीस को दो सफलता हाथ लगी है सहर की कोतवाली पुलीस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है कोतवाली पुलीस ने कारवाई करते हुए चोरी के 24 मोटर साइकल सहित चोरी के आरोपी वा घरिदार सहित 11 लोगों को गिरफतार किया है अंभीकापुर शहर में बीते कुछ दिनों से बाईक चोरी की घड़नाय काफी बढ़ गई है आए दिन ठानों में बाईक चोरी होने के मामले दर्ज हो रहे हैं चोरी के वारदात पर अंकुष लगा ने पुलीस के द्वारा टीम बना कर कारे किया जा रहा है वहीं इसी दवरान पुलीस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी सूचना के आधार पर कोतवाली थाना क्षित्र अंतरगत असोला निवासी 26 वर्ष ये आरोपी विद्याधर को हिरासत में लेकर पूछ ताच की गई जिसके बाद आरोपी ने अपने सहयोगियों के साथ मिलकर बाइक चोरी करने का अपराद स्विकार किया है वहीं पुलीस ने आरोपीयों की निशान दही पर बेची गई बाइक वह छुपा कर रखी 24 बाइकों को जब्त किया है घड़ना में शामिल तीन मुख्य आरोपीयों सहित आठ खरिदारों को पुलीस थाने में ले आई है पुलीस ने बताया कि आरोपी बाइक चोरी कर घर की मजबूरी का बहाना बना कर चोरी की गाड़ियों को बेचते थे अथवा गिरिवी रख कर गाड़ियों को छुड़वाया ही नहीं जाता था वहीं पुलीस अब सभी आरोपीयों को रिमांड पर लेने की तयारी में जुट गई है साथ ही पुलीस ने बताया है कि घर का मुख्य आरोपी विद्यधर पुर्व में भी मोटरसाइकल चोरी के मामले में जेल जा चुका है एवं वर्तमान में कोरोना के दौरान पेरोल पर जेल से छूटा हुआ है छुटने के बाद आरोपी के द्वारा पुनह चोरी की घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है चोरों के द्वारा सरगुजा जीले सहित अन्य जीलों से भी बाइक चोरी की घटना को अंजाम दिया गया है कि इसके दार चोरी कर अपने साथियों के साथ कई गाड़ियां आसपास के छेतर में लोगों को बेची गई और बहना पर रखी गई है अभी तक लगवग 24 गाड़ी बरामत कर इनके खिलाब कारवाई की गई है कुछ चोर और हैं जो इनके गरोव में सामिल है वो अभी फरार है उनके गरपतारी पर और कुछ गाड़ियों के मिलने के सामाव है अभी दो मेन अरोपी गिरिपतार हुए हैं और कुछ खरिदार गिरिपतार हुए हैं जिनके पास से गाड़ी बरामाद किया है। लोगों से अपिलिये करेंगे कि कहीं भी गाड़ी खरा करते हैं तो अच्छे से लाक लगाएं। हैंडल लाक से गाड़ी खुल जाती है। अत्रिक एक लाक होता है जिससे गाड़ी कल टायर को लाक किया जाता है। वो लाक खरिद के रखें। वो लाक खुलने में परिसानी होती है। हैंडल लाक के भरोसे ना छोड़ें गाड़ी। कारवाई की जारी है उनको भी रिमान पे पेश किया जा रहा है अता लोगों से अपील है कि किसी से भी गाड़ी खरिकते समय प्रापर कागजात चेक करें